हम इस वक्त हैं Bharatiya Vidya Bhavan मेहता विद्यालय, जो कि केजी मार्ग, कस्तूरबा गांधी मार्ग, कनॉट प्लेस या दिल्ली राजधानी दिल्ली के मुख्य इलाके में मौजूद है। हमारे साथ जो प्रिंसिपल हैं Anju Tandon मौजूद, उनसे बातचीत करेंगे। मैम, अगर covid protocol की बात हो रही है कि covid protocol के साथ स्कूलों को शुरू किया जाएगा, क्या-क्या प्रोटोकॉल आप लोग अडॉप्ट कर रही हैं?
हमने सभी प्रोटोकॉल जो भी डीडीएमए और डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन हमें देता है time to time to follow, वो सभी प्रोटोकॉल्स हम फॉलो करेंगे। एंड, um, पूरा एक हेल्दी एनवायरनमेंट, uh, स्कूल के अंदर हमने ऑलरेडी बना दिया है।
जैसे कैसे, अगर आप एक एक चीज मैं देख रहा हूँ, ये गोला, हाँ,
बच्चे, हाँ, तो बच्चों को एक डिस्टेंस मेंटेन करके अंदर लिया जाएगा। काफ़ी स्पेस, और हमारा स्कूल में बहुत ओपन स्पेस है, तो एक डिस्टेंस मेंटेन करते हुए उनकी थर्मल चेकिंग होगी गेट पे ही बिफोर they enter. Ji, thermal checking होगी, गार्ड्स ऑन ड्यूटी होंगे बाहर भी अंदर भी, ताकि बच्चे, अ, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को फॉलो करें और क्राउडिंग ना करें एक जगह पे।
इसके बाद आप ये
फिर, अ, उनको एक टचलेस सैनिटाइज़र, सभी बच्चों को सैनिटाइज़र, अ, हैंड सैनिटाइज करेंगे, प्लस वो अपने mask, uh, double mask, N ninety five mask पहन करके ही स्कूल के अंदर एंटर करेंगे। अ, जगह जगह पे इस तरह के सैनिटाइजर्स हमने, अ, लगाए हुए हैं स्कूल में, वॉशरूम्स में, सोप के लिए, ताकि उनको पेडल ऑपरेटेड हैं, ताकि उनको किसी चीज़ को टच ना करना पड़े। और, अ, टीचर्स को, अ, और बच्चों को और पेरेंट्स को टाइम टू टाइम सेंसिटाइज करते आ रहे हैं to follow the COVID, appropriate behaviour.
ये गवर्नमेंट की भी गाइडलाइन है कि नौवीं से बारहवीं तक, यानी चार क्लासेस अगर हम मोटे तौर पे मान के चलें, वो भी 50% अटेंडेंट के साथ। तो क्या आप लोगों ने पूरे स्टूडेंट्स को कैसे डिवाइड किया, ऑड एंड इवन में कर दिया है या 50% सुबह आएंगे 50% शाम आएंगे?
या हमने स्टूडेंट्स को दो शिफ्ट में डिवाइड किया है। आधे बच्चों को एक ही क्लास के आधे बच्चों को पहले बुलाएंगे, फिर आधे बच्चों को बुलाएंगे और उनको उनकी, अ, क्लासेस को स्टैगर करेंगे और, अ, क्लासेस में टीचर्स को भी उसी तरह से हम बुलाएंगे।
एक और सवाल ये है कि जो बच्चे नहीं आ पाएंगे उनके जो ऑनलाइन एग्जाम आप क्लासेस करती हैं उनका कैसे बैलेंस होगा?
अ, देखिए, बच्चों को तो, अ, हर तरह से हम कवर करके ही चलेंगे। हमारी कोशिश होगी कि अगर एवरीथिंग गोज वेल, सब कुछ ठीक ठाक रहे तो बच्चे आएँ स्कूल में, क्योंकि एक स्कूल ऑफलाइन टीचिंग का एक माहौल अलग होता है। काफ़ी टाइम से बच्चे परेशान भी हैं, घरों के अंदर कैद हैं, तो वो थोड़ा निकले।
अगर कोई एक्सीजेंसी होगी, अगर कोई हेल्थ हैजर्ड होगा तो हम पूरी तरह से प्रिपेयर्ड हैं। हम बच्चे अपने अपने covid किट्स लेके आएंगे जिसमें हमने कुछ चीज़ें प्रिस्क्राइब करी हैं जो कि एसेंशियल है हर बच्चे को अपने साथ रखना। पेरेंट्स की हम मीटिंग, ब्रीफिंग सब कुछ टाइम टू टाइम करेंगे और करते भी जा रहे हैं और बच्चों को भी हम सेंसिटाइज कर रहे हैं, टीचर्स को भी ट्रेन कर रहे हैं इन सब चीज़ों के लिए। और बहुत काफ़ी एक्सपीरियंस भी हो गया एक डेढ़ साल में कि किस तरह से हमको कैसे इन चीज़ों को टैकल करना है।
कैसे टैकल करें,
तो स्कूल के अंदर भी हमने एक covid क्वारंटाइनिंग के लिए अगर कोई बच्चे के अंदर किसी भी किस्म के सिम्टम्स नज़र आते हैं तो हम इमीडिएटली उस बच्चे को सेपरेट करेंगे। उस बच्चे को एक पर्टिकुलर एरिया ईयर मार्क कर दिया जहाँ कोई जाएगा ही नहीं, जहाँ कोई क्लासेस ही नहीं होंगी, उस जगह पे हम उस बच्चे को हमारे पास एक आइसोलेट करेंगे।
आइसोलेट करेंगे आप।
नर्स हैं हमारे पास जो कि उसको कॉन्स्टेंटली मॉनिटर करेगी, पेरेंट्स को हैंडओवर करेगी। साथ में हम ये भी उसकी हिस्ट्री भी थोड़ी सी ट्रेस आउट करेंगे कि वो किन और बच्चों के कांटेक्ट में आया। अगर उसके पास कुछ सिम्टम्स इस तरह के हैं तो हम उन बच्चों पे भी इफेक्टिवली जो भी कुछ कर सकते हैं उनको सेग्रीगेट करने के लिए वो करेंगे और बच्चे को सेपरेट रखेंगे उसको पूरी तरह से।
एक और मैम सवाल ये है कि ये तो क्लासरूम्स की आपने चीज़ें बता दी, लेकिन एक कॉमन कंसर्न ये होता है कि बच्चे चूंकि अब बहुत दिनों बाद मिलेंगे, वो एक साथ लंच करते हैं, वो खेलते हैं, वो कॉपी एक्सचेंज करते हैं, वो स्टेशनरी एक्सचेंज करते हैं, तो एक ये भी कंसर्न होता है कि वो एक बड़ा जरिया हो सकता है उसको लेके, इन्फेक्शंस को लेके।
हाँ, तो हम टाइम टू टाइम एग्जाम्स भी करा रहे हैं और हम बच्चों को पूरी तरह से पहले ही हम पूरी गाइडलाइंस दे चुके हैं कि आपस में आप कोई भी चीज़ एक्सचेंज नहीं करेंगे, टिफिन्स की कोई शेयरिंग नहीं होगी और बच्चे ऐसे टाइम में बुलाए जाएंगे कि वो अपना ब्रेकफास्ट वगैरह समचोस खा के आएँ, क्योंकि शिफ्ट्स में हैं तो उस बीच में खाने पीने का ज़्यादा माहौल ना रहे स्कूल में, other than those essential things हम उसको भी इंश्योर करेंगे। दूसरा ये रहेगा कि टीचर्स ऑन ड्यूटी रहेंगे, हमेशा बच्चों को कोई ना कोई सुपरवाइज कर रहा होगा।